नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले Environment का पार्ट नंबर फोर रहने वाला है, ठीक है। और बहुत ही अच्छी प्रकार से देखेंगे, एक्सप्लेन करते हुए, अच्छी प्रकार से याद करते हुए हम चलने वाले हैं, ठीक है। और भाई थ्री पार्ट जो है इससे पहले डाल रखे हैं, अगर नहीं देखें वो कहाँ मिलेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल पे भी जा सकते हो, या हमारी साइट पर जाके भी आपको लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, ठीक है। तो वहां पर जाके भी आप इसे देख सकते हो आराम से। तो बढ़ते हैं फटाफट। आज का जो स्टार्ट रहने वाली यूनिट नंबर जो पार्ट हमारा था थर्ड, ठीक है, पार्ट थ्री तक हमने क्या देखी थी, यूनिट नंबर जो यूनिट थी हमारी, यूनिट कौन सी, फर्स्ट हमने कवर कर ली है। अब हम किसमें देखेंगे, पार्ट नंबर जो हमारा फोर होगा, ठीक है। पार्ट नंबर फोर से हमारा क्या स्टार्ट होने वाला है, वो होने वाला है अपना unit number three, unit number two, ठीक है। यूनिट नंबर कौन सा स्टार्ट होने वाला है भाई, टू यहां पर स्टार्ट हो जाता है, जैसा जैसा कि आपके सामने यहां पर दिख रहा है, ठीक है। तो बढ़ते हैं। तो आज जो देखने को मिलेगा यूनिट नंबर सेकंड में हमें देखने को क्या क्या मिलता है, इसमें देखने को मिलता है पारिस्थितिक तंत्र, परिचय उसका देखने को मिलेगा, पारिस्थितिक तंत्र के प्रकार, पारिस्थितिक तंत्र की संरचना और पर्यावरण से संबंधित इसकी जो उपयोगिताएं हैं उनके बारे में देखने को यहाँ पर मिलता है, ठीक है। और भी यहाँ पर देखने को मिलेगा सेकंड वाले में प्राकृतिक संसाधन, जैसे नवीनीकरणीय और अनवीनीकरणीय, पारंपरिक जो नवीनीकरणीय होते हैं, अनवीनीकरण होते हैं, और जो पारंपरिक होते हैं, गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत हो जाएंगे, ऊर्जा संसाधन, संसाधन संरक्षण, ये सारे के सारे आपको कहाँ देखने को मिलते हैं, प्राकृतिक संसाधन में देखने को मिलते हैं, जो कि हमारे यूनिट नंबर सेकंड में हमें देखने को मिलने वाले हैं। जैसे आपको देख सकते हैं पारिस्थितिक तंत्र, इकोसिस्टम, और ये अपना हो जाता है नेचुरल रिसोर्सेज, ठीक है। बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चनों की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, थोड़ा बड़ा करते हैं जो कि आपको बिल्कुल आराम से दिख जाए, बिल्कुल। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से हो जाता है। फर्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, घास स्थलीय पारितंत्र का उदाहरण है। जो घास स्थलीय पारितंत्र का उदाहरण है वह कौन सा है, यहां पर ध्यान से देखना है, ठीक है। पेरियार, टुड्रा, टेगा या फिर सहारा हो जाता है। तो सहारा में क्या देखने को मिलते हैं हमें, हरा भरा, है ना, देखने को मिलता है हरा भरा, इसे कहते हैं हरा भरा स्वर्ग भी कहते हैं सहारा के लिए, है ना। सहारा के लिए हरा भरा स्वर्ग भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर बड़े बड़े वृक्ष होते हैं, ठीक है, हरी भरी भूमि होती है और सारी चीजें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं सहारा वाले में। और बात करते हैं टुड्रा में। टुड्रा में क्या मिलता है, ये अपनी बंजर भूमि होती है। क्या होती है भाई, ये अपनी बंजर भूमि के अंतर्गत आती है। तो पूछ लेगा कि जो आ, कह सकते हैं रेगिस्तानी जो हो जाता है ना, या मरुद्भिद से क्या कहते हैं, सो रुकिएगा, हाँ मरुद्भिद है ना, ये रेतीले वाला कह देंगे, तो उसको कहां देखने को मिलेगा, ये टुड्रा वाले पायतन देखने को मिलने वाला है, ठीक है, इसका उदाहरण हो जाता है। और बात करते हैं अपने टेगा की, ये टेगा में क्या देखने को मिलता है, टेगा में देखने को मिलता है जो शंकुधारी वन होते हैं, ठीक है, जो शंकुधारी वन होते हैं, जैसे बर्फीले पहाड़ वगैरह कहते हैं, है ना, बर्फीले वाले पहाड़ के अनुसार। तो ये किसमें देखने को मिलते हैं? टेगा में देखने को मिलते हैं शंकुधारी वन। और यहां देखा है घास स्थलीय पारितंत्र का उदाहरण कौन सा हो जाता है? तो वो हो जाता है अपना प्रेरियार, ठीक है, प्रेयरी हो जाता है। तो बहुत ही इंपोर्टेंट यहां पर हो जाता है। प्रेयरी क्या हो जाएगा? घास स्थलीय पारितंत्र। टुड्रा क्या हो गया? ये अपने बंजर भूमि से हो जाता है रिलेटेड, ठीक है। और टेगा क्या हो गया? यहां पर शंकुधारी वन होते हैं और सहारा में हरा भरा स्वर्ग से भी कहा जाता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय मरुस्थल वनस्पति बात से संबंधित नहीं है। तो जो वनस्पति बात से संबंधित कौन सा नहीं है, ये आपको यहां पर चूज करना है। पहले देखा है कटीले वृक्ष, ये मरुस्थल में पाए जाते हैं, मरुस्थली वनस्पति की बात हो रही है। झाड़ियां, देवदार या फिर कैक्टस। तो मरुस्थल मतलब रेतीली जगह पर कौन सी पाई जाती हैं? ये कटीले वृक्ष पाए जाते हैं, जैसे बबूल वगैरह हो गया, और झाड़ियां पाई जाती हैं और कैक्टस पाए जाते हैं। मगर देवदार के वृक्ष कैसे होते हैं? बहुत बड़े बड़े होते हैं, ठीक है, ये यहां पर नहीं पाए जाते हैं। भाई पूछ रखा है कौन सा संबंधित नहीं है, तो कौन सा नहीं है भाई? देवदार संबंधित नहीं होगा। आगे बढ़िएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे स्वच्छ ऊर्जा स्रोत है, सबसे स्वच्छ जिसमें का प्रदूषण ना फैलता हो, है ना। तो यहां देखा है सबसे स्वच्छ ऊर्जा स्रोत कौन सा हो जाता है? तापीय, वायु, जीवाश्म ईंधन, नाभिकीय ऊर्जा या फिर वायु। तो बात करते हैं तापीय में आपको देखने को मिलेगा क्या, आ, कोयला वगैरह जलाते हैं ना, तो इसमें देखने को मिल जाता है तापीय के अंतर्गत। तो ये भी नहीं होने वाला, इसमें उसमें क्या होता है, प्रदूषण फैलेगा। और जीवाश्म ईंधन के अनुसार तो प्रदूषण होता ही होता है, और नाभिकीय ऊर्जा में भी क्या होता है, प्रदूषण रिलीज होता है। तो बात करते हैं वायु, वायु में कोई प्रदूषण नहीं होता है, ठीक है। तो सबसे स्वच्छ ऊर्जा का स्रोत कौन सा हो जाएगा भाई? वायु रहने वाला है। आगे बढ़िएगा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चारागाह पारिस्थितिक तंत्र निम्न में से किस महाद्वीप में नहीं है? तो चारागाह पारिस्थितिक तंत्र निम्न में से किस महाद्वीप में नहीं है, ये आपसे पूछ रखा है। तो पहला हो जाता है अंटार्कटिका, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका, एशिया। तो यहां राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? देखो बात करते हैं चारागाह पारिस्थितिक तंत्र की, है ना, मतलब हरे भरे जंगल की बात यहां पर हो रही है, ठीक है। तो चारागाह पारिस्थितिक तंत्र निम्न में से कौन से महाद्वीप में नहीं है? तो कैसे याद करेंगे? ये अंटार्कटिका में नहीं है। किसमें? अंटार्कटिका में, है ना। तो कैसे याद करेंगे? कंचे, आप कंचे खेलते हो ना, बिल्कुल कंचे खेलते हो ना। कंचे कैसे होते हैं? हार्ड होते हैं, हार्ड, है ना, जैसे कि कुछ से बने होते हैं भाई, कांच के बने होते हैं, और कंचे को अंटा भी कहा जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से याद करना कि कांच में क्या होता है, हरा भरा स्थल, पेड़ पौधे नहीं हो सकते, ठीक है। तो इस प्रकार से याद हो जाएगा अंटार्कटिका। चारागाह पारिस्थितिक तंत्र निम्न में से किस महाद्वीप में नहीं है? तो वो हो जाएगा कहां पर? अंटार्कटिका में। आगे बढ़िएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, सारी सारी ट्रिक के अनुसार याद करते हुए चलेंगे हम, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, उष्णकटिबंधीय वन भारत में पाए जाते हैं। जो उष्णकटिबंधीय वन है वो भारत में पाए जाते हैं, कहां कहां पाए जाते हैं यहां पर आपको बताना है। तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कौन सा है, बात करते हैं। ये हमारी हो गई पृथ्वी, ठीक है, ये हमारी क्या हो गई पृथ्वी, ये हो गई हमारी विषुवत रेखा, जिसे कहते हैं भूमध्य रेखा, ठीक है। ये विषुवत रेखा हो गई, मतलब भूमध्य रेखा हो गई। इससे साढ़े तेईस डिग्री ऊपर और साढ़े तेईस डिग्री नीचे, है ना, यहां पर कौन सी हो जाएगी, कर्क रेखा हो जाएगी।
साढ़े तेईस, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री, एक बेटा दो, ठीक है, तेईस डिग्री पर ऊपर कौन सी है? कर्क रेखा, और नीचे कौन सी होती है? नीचे होती है मकर रेखा, है ना, नीचे क्या होती है? मकर रेखा होती है। इसके बीच का जो स्थान होता है वो कैसा होता है? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कहलाता है, ठीक है। मगर यहां पर, यहां पर कह रहा है वन पाए जाते हैं। भारत में कहां पर ये वन पाए जाते हैं? तो ये कहां पाए जाएंगे? जम्मू कश्मीर में, या फिर राजस्थान में, केरल असम में, या फिर भारत में कहीं नहीं। तो बताना है कौन सा बिल्कुल राइट होगा। तो उष्णकटिबंधीय वन भारत में कहां पाए जाते हैं? ये केरल और असम में पाए जाते हैं। तो right answer option number C होगा, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा। अगर क्षेत्र की बात करते हैं तो कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का स्थान जो होता है वो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कहलाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, हरित पट्टी क्या है? जो हरित पट्टी है वो है क्या? पहले रखा है ऑप्शन सड़क किनारे पेड़ों का कतार युक्त पट्टी जो लगी होती है उसे कहते हैं हरित पट्टी। अगले देखिएगा संरक्षित वन, कम जनसंख्या वाला अर्ध देहाती क्षेत्र, या फिर शहर के बाहरी किनारों के वन क्षेत्र। तो बताना है शहर जो हो जाता है तुम्हारा हरित पट्टी, ठीक है, हरित पट्टी किसे कहते हैं ये पूछ रखा है। ऑप्शन हमने पढ़ के बता दिए, चूज कीजिएगा। थोड़ा समय यहां पर रुकेंगे बिल्कुल। तो हरी पट्टी की बात करते हैं। हरी पट्टी है क्या? हरी पट्टी है शहर के किनारे, जो शहर के किनारे होते हैं, शहर के बाहरी किनारे, उनके शहर के बाहरी किनारों के वन क्षेत्र यहां पर हो जाएगा, बिल्कुल राइट, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, हरित पट्टी। याद करना, क्या पता एग्जाम में ये बन जाए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। शहर के बाहरी किनारों के वन क्षेत्र हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां रखा है किसको भविष्य का ईंधन कहा जाता है? भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? पहला प्राकृतिक गैस, मीथेन, हाइड्रोजन और कार्बन। तो भविष्य का ईंधन किसे कहेंगे? प्राकृतिक गैस बिल्कुल नहीं, ये सीमित है, ये खत्म हो जाएगी, ठीक है। मीथेन बिल्कुल नहीं, कार्बन भी नहीं है, क्योंकि हमारे सूर्य में क्या है? हाइड्रोजन हीलियम है। तो भविष्य का ईंधन कौन सा होगा? सूर्य ही होगा, मतलब हाइड्रोजन रहने वाला है। तो right answer option number C हो जाएगा अपना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत का प्रथम नाभिकीय शक्ति रिएक्टर, सॉरी नाभिकीय शक्ति स्टेशन की स्थापना कहां की गई थी? ठीक है, आपको बताना है नाभिकीय शक्ति रिएक्टर या फिर स्टेशन की स्थापना कहां की गई थी, ये आपको बताना है। नरोरा, तारापुर, फिर रखा है अपना कलपक्कम और रावत भट्टा। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है देखिएगा। नाभिकीय शक्ति रिएक्टर की स्थापना कहां की गई थी? तो बात करते हैं प्रथम, प्रथम कहां पर की गई थी? वो की गई थी तारापुर में। कहां पर भाई? तारापुर में की गई थी। और तारापुर कहां पड़ता है ये भी आपको याद होना चाहिए, क्या पता बना ले, है ना, कि नाभिकीय रिएक्टर स्टेशन तारापुर है वो कहां स्थित है? तो ये अपना कहां हो जाएगा? महाराष्ट्र में स्थित हो जाएगा। कहां हो जाएगा भाई? ये अपने महाराष्ट्र में स्थित हो जाएगा। आगे बढ़िएगा नेक्स्ट क्वेश्चन।
तारापुर कैसे याद करेंगे? महाराष्ट्र, है ना, महाराष्ट्र मतलब महान तारा कौन है भाई? सूर्य। तो ऐसे याद कर लीजिएगा ऐसे कि तारापुर कहां पे है? महाराष्ट्र में। कैसे याद करेंगे? तारा, सूर्य क्या है? एक तारा, कैसा है? महान तारा है, तो याद रहेगा महाराष्ट्र, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हर क्वेश्चन को अच्छे प्रकार से याद करते चलना जो कि एग्जाम में हमें याद आ जाए। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर नाइन, कौन सा एक शहार, सॉरी, कौन सा एक आहार श्रृंखला का द्वितीय पोषक स्तर से संबंधित है? मतलब द्वितीय पोषक स्तर, प्रथम में कौन आते हैं आपको पता ही है, द्वितीय में बताना है। पोषक स्तर की बात कर रहा है, प्रथम में तो उत्पादक, कोई पोषक स्तर नहीं होता है। उत्पादक के बाद कौन आते हैं? प्रथम उपभोक्ता आते हैं। कौन? प्रथम उपभोक्ता आते हैं, है ना। प्रथम जो उपभोक्ता आते हैं वो क्या होते हैं? प्रथम श्रेणी के पोषक तत्व, पोषक होते हैं। और सेकंड के कौन हो जाएंगे वो आपको देखना है, ठीक है। आंसर दीजिए कौन सा राइट होगा द्वितीय पोषक के। अरे सॉरी सॉरी, द्वितीय पोषक की बात कर रहा है ना वो, नहीं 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 नहीं, इसमें नहीं होगा ये, ठीक है, ये अलग है, ठीक है, ये अलग है भाई। तो यहां देखा है द्वितीय पोषक के स्तर से संबंधित है, तो प्रथम पोषक कौन है? प्रथम पोषक तो पौधे ही हो जाते हैं, ठीक है। प्रथम पोषक क्या हो जाते हैं? पौधे ही हो जाते हैं प्रथम पोषक। दे रखा है सेकंड पोषक कौन हो जाएगा? कॉकरोच होगा? नहीं, बिल्कुल नहीं होगा, कॉकरोच मांस भी खाता है, ठीक है, तो ये नहीं होने वाला है। पौधे प्रथम पोषक हो गए, है ना, पौधे क्या हो गए? प्रथम पोषक। मेढक होंगे या मांसाहारी है तो ये तृतीय में चले जाएगा, ठीक है, तृतीय पोषक और कॉकरोच भी तृतीय में आ जाएगा। और यहाँ पर सेकंड में कौन हो जाएगा? चिड्डा, टिड्डा हो जाएगा, है ना, टिड्डा इसे कहते हैं, टिड्डा। तो सेकंड में कौन हो जाएगा अपना? टिड्डा हो जाएगा, क्योंकि टिड्डा किसे खाता है? पौधों को खाता है, प्रथम वालों के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार से सेकंड वाला कौन हो गया? टिड्डा। Right answer option number C हो गया यहां पर। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। पारितंत्र का कौन सा एक अजैविक अंग नहीं है? अजैविक, जैविक किसे कहते हैं या अजैविक देख रखा है, ठीक है। अजैविक अंग कौन सा नहीं है जिसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन ना हो? तो पहले रखा है तुम्हारा अजैविक मतलब हो जिसमें, जैविक किसे कहते हैं? जिसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन होती है, है ना, उसे क्या कहते हैं? जैविक। और जिसमें नहीं होती है उसे क्या कहते हैं? अजैविक। तो देखना है तुम्हें जैविक कौन सा है। तो बात करते हैं कवक, बिल्कुल होती है तो ये तो हो जाएगा, ठीक है, ये अजैविक ही है, पहला ही हमारा आंसर सही होगा। बात करते हैं प्रोटीन, प्रोटीन अपने आप में एक प्रोटीन है, ठीक है, यहां पर किसी में उपस्थित नहीं है, तो ये कैसा हो गया? अजैविक हो गया। आर्द्रता भी हो जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड भी कैसा है? अजैविक है। ये नहीं कहना कि कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन दे रखा है तो प्रोटीन किसी जैव में तो नहीं है, ठीक है, किसी जीवित प्राणी में तो यह नहीं है, इसलिए इसे क्या कहेंगे? अजैविक कहेंगे। तो इस प्रकार से राइट आंसर जो होगा हमारा कवक और फंजी होगा, ठीक है। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कौन सा एक पार्थिव पारितंत्र नहीं है? जो पार्थिव पारितंत्र नहीं है वो आपको बताना है। वन, घास के मैदान, या फिर झील, या फिर सस्य भूमि। तो यहां पर बताना है कौन सा राइट होगा। देखो अगर इस प्रकार से कभी भी आपको मिल जाए और आप कंफ्यूज हो जाओ कि पार्थिव किसे कहते हैं, ठीक है, पार्थिव किसे कहते हैं, तो तीन ऑप्शन आपको सेम देख लेना है और एक एक क्या करना है, एक को अलग जो दे रखा होगा वही हमारा आंसर होगा। तो चूज कीजिएगा। देखो बात करते हैं घास का मैदान हो गया, ठीक है, और वन हो गया। ये दोनों सेम दिख रहे हैं मुझे, है ना, ये दोनों क्या दिख रहे हैं, सेम दिख रहे हैं। और बात करते हैं सस्य भूमि के अंतर्गत भी ये आ जाएंगे, ठीक है। तो ये मुझे तीन तो मुझे लग रहा है कुछ सेम, ठीक है, और एक जो डिफरेंट है बिल्कुल वो कौन सा लग रहा है, झील लग रहा है, ठीक है। तो राइट आंसर कौन सा जाएगा, झील हो जाएगा, जो पार्थिव पारितंत्र नहीं है। इस प्रकार से हम देख लेते हैं, ठीक है, ऑप्शन को निकालकर। अगर कंफ्यूज हो तो इस प्रकार से एग्जाम में देख लेना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है, पारितंत्र की संरचना में निम्न में कौन सहायक नहीं है। पारितंत्र की संरचना में निम्न में से कौन सा सहायक नहीं है, मैं आपसे पूछ रखा है, जैविक, अजैविक, ग्रह या फिर ऊर्जा। तो पारितंत्र की संरचना में निम्न में से कौन सहायक नहीं है। पारितंत्र में जैविक भी होंगे, अजैविक भी होंगे और ऊर्जा तो होती होती है। ग्रह जो होते हैं ग्रह नहीं होते हैं, है ना। यही बिल्कुल क्या हो जाएगा, डिफरेंट, और ये हमारा हो जाएगा आंसर ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़िएगा, प्रवाल भित्तियां मिलती हैं। प्रवाल भित्तियां कहां मिलती हैं ये देखना है, मैदानी में, सागरों में, पर्वतों में या फिर नदी घाटियों में। तो यहां राइट आंसर अपना क्या होगा बताइएगा। देखो बात करते हैं प्रवाल भित्तियां मिलती हैं कहां मिलती हैं, ये मिलती है अपने सागरों में। जैसे कि अपना भारत है, है ना, ये अपना क्या हो जाता है भाई, भारत हो जाता है, ठीक है। ये अपना क्या हो गया, भारत हो गया। इस साइड में क्या है, बंगाल की खाड़ी, और इस साइड में क्या है, अरब सागर, है ना। तो यहां अरब सागर में एक द्वीप है यहां पर, ठीक है, पड़ोस में एक द्वीप है भारत के, जो कौन सा है, लक्षद्वीप, ठीक है। इसको क्या है, आ, ये अपनी लक्षद्वीप, हाँ बिल्कुल सही। और ये केंद्र शासित प्रदेश भी है अपना, ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश भी है लक्षद्वीप। और लक्षद्वीप किससे बना हुआ है, प्रवाल भित्तियों से ही बना हुआ है, ठीक है। तो इस प्रकार से राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। प्रवाल भित्तियां मिलती हैं कहां पर, सागरों में। जैसे कि हमारा द्वीप बना हुआ है लक्षद्वीप, किससे, प्रवाल भित्तियों से ही निर्मित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पेंग पेंगुइन पक्षी का मूल स्थान है। पेंगुइन पक्षी का मूल स्थान क्या है आपको बताना है, नॉर्वे, ग्रीनलैंड, अलास्का या फिर अंटार्कटिका। कौन सा यहां पर बिल्कुल राइट रहने वाला है? पेंगुइन पक्षी का मूल स्थान कौन सा है? तो जो पेंगुइन पक्षी हैं वो कहां आते हैं, उनका मूल स्थान कौन सा है भाई, अंटार्कटिका है, ठीक है। कौन सा है भाई, अंटार्कटिका है। कैसे याद रखेंगे, यहां पर पेंगुइन में आपको अंक बिंदी देखने, देखने को मिलेगी, यहां पर देखिएगा पेंगुइन में, ठीक है, और यहां पर भी अंक बिंदी देखने को मिल जाएगी अंटार्कटिका में। तो इस प्रकार से हमारी हिंट बन जाएगी कि हाँ अगर पेंगुइन पक्षी आता है तो आराम से हम कहां जाएंगे, अंटार्कटिका की ओर बढ़ जाएंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है गंगे मैदानी प्रदेश का प्रचलित वृक्ष कौन सा है। जो गंगा के मैदान में प्रचलित वृक्ष जो हो जाता है वो कौन सा है, नीम, बबूल, देवदार या फिर पाइनस। तो बताना है कौन सा बिल्कुल राइट होगा। बबूल कहां होती है, रेतीली मिट्टी में, ठीक है, मतलब मरुस्थल में। तो यहां तो होने वाला है नहीं क्योंकि गंगा का मैदान है ये तो, ठीक है, तो ये तो कैंसिल वैसे ही हो गया। आगे बढ़ते हैं, देवदार वृक्ष ये कहाँ होते हैं, ये बड़े बड़े वृक्ष होते हैं, ये पहाड़ी एरिया में पाए जाते हैं, तो यहां पर भी देखने को नहीं मिलने वाले क्योंकि मैदानी क्षेत्र है ये। और बात करते हैं ना मिलेगा पाइनस तो कौन सा जाएगा, नीम हो जाएगा, ठीक है। तो गंगाई गंगे मैदानी प्रदेश में प्रचलित वृक्ष कौन सा हो जाएगा, नीम हो जाएगा। Right answer option number A.
आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, स्थानीय जातियां हैं। स्थानीय जातियां कौन सी हैं ये आपको बताना है, जो स्थान पर रहती हैं, ठीक है। जैसे क्या है, सुरक्षित समूह की विलुप्त होने का कम से कम जोखिम दिखाते हैं या केवल एक स्थान तक ही सीमित रहते हैं, व्यापक रूप से फैले हैं, विशेषता बड़े महाद्वीपों में रहते हैं, आमतौर पर एक पारितंत्र के भीतर निवास करने वाली प्रजातियां हैं। तो यहां बताना है स्थानीय जातियां हैं। स्थानीय जाति किसे कहते हैं यहां पर आपसे पूछ रखा है। तो स्थानीय मतलब जो एक स्थान पर सीमित रहती हूं, जैसे कि केवल एक स्थान तक ही सीमित रहते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, स्थानीय प्रजातियां कहते हैं। तो इस प्रकार से बिल्कुल इजी था, आराम से ऑप्शन नंबर बी यहां पर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक सूक्ष्म पारितंत्र से संबंधित नहीं है। सूक्ष्म पारितंत्र मतलब बहुत ही छोटा छोटा जो सूक्ष्म हो, ठीक है। यहां रखा है पारितंत्र संबंधित कौन सा नहीं है, भाई आपको चूज करना है। छोटा तालाब, जल स्रोत, छोटी झील, मछली घर। तो यहां पर बताना है कौन सा हो जाएगा सूक्ष्म पारितंत्र। सूक्ष्म है ना, जो आंखों से दिखाई ना दे। तो यहां देखते हैं, बात करते हैं छोटा तालाब, बिल्कुल यहां पर बहुत ही सूक्ष्म सूक्ष्म पारितंत्र मतलब जीव पाए जाते हैं जो हमें आंखों से नहीं दिखाई देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, सूक्ष्म पारितंत्र हो जाएगा। और जल स्रोत भी हो जाएंगे, छोटी सरिता भी हो जाएगी, मगर जो मछली घर है वो सूक्ष्म पारितंत्र में नहीं होगा। तो right answer option number D हो जाएगा। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का स्रोत है। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का स्रोत क्या है आपको बताना है, ग्लूकोज, एटीपी, न्यूक्लिक अम्ल, या फिर या फिर हो जाता है ऊर्जा का, सॉरी सूर्य का प्रकाश, ठीक है। तो बात करते हैं पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का स्रोत कौन सा हो जाता है, तो वो कौन सा है, सूर्य है। तो right answer option number D होगा, क्योंकि सूर्य से ही ऊर्जा आती है, पौधे लेते हैं, पौधे से प्रथम उपभोक्ता, फिर द्वितीय उपभोक्ता, फिर अपघटन करता, फिर किसी मिट्टी मिल जाती है, फिर पौधे लेते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या होता है, चक्र चलता रहता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रकाश, हाँ बिल्कुल सही है। आगे देखते हैं इसकी, और जिसका फार्मूला होगा वो आगे में देख लेंगे, ठीक है। बात करते हैं पृथ्वी पर अधिकतम तापमान कहां रिकॉर्ड होता है। पृथ्वी पर जो अधिकतम तापमान होता है वो कहां रिकॉर्ड होता है आपको बताना है। भूमध्य रेखा पर, कर्क रेखा पर, मकर रेखा पर, या फिर अंता उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र पर। तो आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट होगा। तो पृथ्वी पर अधिकतम तापमान कहां रिकॉर्ड होता है ये पूछ रखा है, अधिकतम तापमान कहां रिकॉर्ड होता है, ठीक है। तो वो होता है अपने कहां पर, तो वो होता है अपना अंता उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र पर। ये है कहां पर, ये देख लेते हैं। ये हमारी हो गई पृथ्वी, कहां हो गई, ये हमारी पृथ्वी हो गई, ये हो गई विषुवत रेखा मतलब भूमध्य रेखा हो गई, ठीक है। इसके 10 डिग्री उत्तर में, कहां 10 डिग्री उत्तर में और 10 डिग्री दक्षिण में, कहां पर 10 डिग्री दक्षिण का जो बीच का स्थान होता है उसे हम क्या कहते हैं? अंता उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? अंता उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र कहते हैं। इसका जो तापमान होता है वो सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। इसी अनुसार जो होता है हमारा कौन सा, ये जो हो जाता है साढ़े तेईस डिग्री, है ना, साढ़े तेईस डिग्री जो उत्तरी अक्षांश में कर्क रेखा है, इसी के पास में क्या होते हैं, जैसे हमारे बाहर से गुजरती हुई जाती है आठ राज्यों सर, तो यहां पर क्या होते हैं, वन की मात्रा सबसे ज्यादा देखने को मिलती है, है ना। जैसे कि मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा वन है, तो ये कहां पड़ता है, ये कर्क रेखा के समीप पड़ता है। तो जो कर्क रेखा के समीप का स्थान होता है वहां पर वन क्षेत्र क्या होते हैं, ज्यादा होते हैं, हमारे देश के अनुसार बात करते हैं तब, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो बात करते हैं, तो हमारा कंफर्म हो गया कि अधिकतम तापमान कहां रिकॉर्ड होता है, दस डिग्री उत्तर में और दस डिग्री दक्षिण में, इसे कहते हैं अंता उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र, ठीक है। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त होता है? जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त कौन सा होता है ये आपको बताना है। पहला दे रखा है बरसीम, फिर गाय का गोबर, एजोला या फिर यूरिया। यूरिया जैव नहीं है, ठीक है, तो ये भी नहीं होगा। और बरसीम एक प्रकार से ये तो पौधा हो गया, ये भी नहीं रहने वाला है ना, एजोला होगा। कौन सा होगा? गाय का गोबर। किसमें होता है ये? जैव ऊर्जा के रूप में प्रयोग, जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इलेक्ट्रोस्टिक इलेक्ट्रोस्टेटिक्स, ठीक है, प्रेसी प्रिंसिपिटेटर रोकने के लिए प्रयोग होता है, क्या प्रयोग होता है ये आपको यहां पर बताना है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोस्टेटिक्स जो इलेक्ट्रोस्टेटिक है प्रेसिपिटेटर, ठीक है, इलेक्ट्रोस्टेटिक प्रेसिपिटेटर जो है ये करता क्या है, ये जो हमारी गैसें होती हैं, है ना, ये जो गैसें होती हैं, गैसों को शुद्ध करने के लिए, क्या करने के लिए, गैसों को शुद्ध करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। किसका? इलेक्ट्रोस्टेटिक प्रेसिपिटेटर, ठीक है, इसका प्रयोग किया जाता है गैसों को शुद्ध करने के लिए। इसके अनुसार क्या निकालते हैं, इसके अनुसार जो धूल के कण होते हैं, धूल के कण होते हैं उनको शुद्ध किया जाता है, और जो गैस के अंतर्गत बाकी धुआं होता है, बाकी जो धुआं वगैरह होता है ना, उसको शुद्ध किया जाता है। तो इस प्रकार से कण और धुआं, इनमें से कोई भी ऑप्शन होता तो हमारा राइट हो जाता। तो देखा है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स स्टेटिक तथा प्रेसिपिटेटर रोकने के लिए प्रयोग होता है, किसके लिए? कणों के लिए। किसके? धूल के कण और धुआं को दूर करने के लिए होता है, गैस के, गैस के अंदर के, ठीक है, गैस को शुद्ध करने के लिए। तो कण और धुआं, तो यहां पर कण दे रखा है तो कण की ओर जाएंगे, अगर धुआं होता तो हमारे दो हो जाते यहां पर ऑप्शन राइट, ठीक है। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। दो पारिस्थितिकी क्षेत्रों के बीच का ट्रांजिशन क्षेत्र कहलाता है। दो पारिस्थितिकी क्षेत्रों के बीच का जो ट्रांजिशन क्षेत्र होता है उसे क्या कहते हैं, आपको बताना है। इकोटाइप, इकोक्लाइन, इकोस्फीयर्स या फिर हो जाता है तुम्हारा एसीटोन। तो यहां राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है, देखिएगा।
बिल्कुल कौन सा बिल्कुल राइट होगा? तो वो हो जाएगा अपना इकोक लाइन। क्या हो रहने वाला है भाई? इकोक लाइन रहने वाला है। कैसे याद करेंगे? दो पारिस्थितिक, एक हो गया ये, एक हो गया ये, इनके बीच का स्थान दे रखा है, बीच का ट्रांजिशन क्षेत्र, मैंने कैसे किया? एक रेखा से, एक रेखा से मतलब एक लाइन से, ठीक है, एक लाइन से, और लाइन में आपको यहां देखने को मिल जाएगा, बाकी किसी में लाइन देखने को नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार से इकोक लाइन आपको याद हो जाएगा कि अगर पूछ लेता है कि दो पारिस्थितिक क्षेत्रों के बीच का ट्रांजिशन क्षेत्र कौन सा होता है, तो वो इकोक लाइन होता है, ठीक है, याद रहेगा ना आपके लिए? बिल्कुल ट्रिक के अनुसार हमने याद कर लिया। आगे बढ़ते हैं, भूतापीय और जल ऊर्जा का प्रकार है। भूतापीय और जल ऊर्जा का प्रकार क्या होता है? पुनः उपयोगी ऊर्जा या फिर अन, अपुन, अपुनः उपयोगी ऊर्जा, बाह्य ऊर्जा या फिर ये सभी। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? देखिएगा यहां रखा है भूतापीय और जल ऊर्जा का प्रकार है, कैसा है ये? दोनों के दोनों क्या है? बाह्य ऊर्जा है, ठीक है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर यहां पर सी रहने वाला है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊर्जा का मुख्य स्रोत है, तो ये तो सभी को पता है कौन सा हो जाएगा भाई? सूर्य हो जाएगा, है ना। ऊर्जा का मुख्य स्रोत कौन सा है? सूर्य है। आगे बढ़िएगा, अधिकतम सरंध्रता, अधिकतम सरंध्रता पाई जाती है, कहां पाई जाती है आपको बताना है, बालू में, कंकड़ में, क्ले में या फिर सिटल, आ, सिल्ट में। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या होगा? अधिकतम सरंध्रता पाई जाती है कहां पर? ये बालू में पाई जाती है। Right answer option number A रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इनमें से अन्वीकरण संसाधन है, अन्वीकरण संसाधन कौन सा है आपको बताना है, जो अन्व्यय हो, ठीक है, व्यय ना हो अन्व्यय हो। पहले रखा है वन्य जीव, कोयला, जल या फिर वन। तो कौन सा व्यय हो जाता है? तो वन्य जीव की बात करते हैं, ये भी क्या हो जाते हैं? व्यय हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। कोयले की बात करें ये भी खत्म हो जाते हैं, वन की बात करें ये भी क्या हो जाएंगे? खत्म हो जाएंगे, मगर जल संसाधन है ये खत्म नहीं होने वाला है। तो right answer option number C हो जाएगा यहां पर, ठीक है। अन्व्ययीकरण संसाधन है, व्ययीकरण और अन्व्ययीकरण, तो यहां पर कुछ अलग है बेटी, रुकिएगा, यहां पर क्या है, कुछ अलग है, थोड़ा सा रुकिएगा, कोयला है यहां पर राइट, ठीक है। तो यहां पर कौन सा जाएगा भाई? कोयला राइट होगा, ठीक है। अन्व्ययीकरण संसाधन, इसको याद कर लेना, ठीक है, इसको याद कर लेना, इसके बारे में मुझे कुछ कंफर्म नहीं है, आ, देखना पड़ेगा, विकीपीडिया देख लेना इसके लिए, ठीक है। अन्वीकरण क्या होता है, तो इनमें से अन्वीकरण संसाधन क्या है, तो कोयला हो जाएगा, इसको देख लेना एक बार। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां देखा है पारिस्थितिक तंत्र के जैविक संघटकों में सम्मिलित है। पारिस्थितिक तंत्र के जैविक संघटकों में सम्मिलित कौन सा है वो आपको बताना है। पहला दे रखा है मुख्य उपभोक्ता, प्राथमिक उपभोक्ता, फिर दे रखा है अपना विघटक, फिर इनमें से सभी। तो कौन सा बिल्कुल राइट होगा? तो पारिस्थितिक तंत्र के जैविक संघटकों में सम्मिलित है, कौन हो जाएंगे? ये सभी हो जाएंगे। प्रथम उपभोक्ता भी होता है और प्राथमिक उपभोक्ता भी होता है और विघटक भी होते हैं। तो right answer option number D हो जाएगा। आगे बढ़िएगा, भारत का राष्ट्रीय फल है, भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है ये आपको यहां पर देखना है, ठीक है।
तो भारत के राष्ट्रीय फल की बात करते हैं तो भारतीय भारत के राष्ट्रीय फल को आ, कब मान्यता दी गई थी? वो हो जाता है 1950 में, है ना, 1950 में से मान्यता दी गई थी। बात करता है भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है, तो वो हो जाता है अपना आम, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है पारिस्थितिक तंत्र की क्रिया कार्यशीलता निर्भर करती है। पारिस्थितिक तंत्र की जो कार्यशीलता है वो किस पर निर्भर करती है आपको बताना है। प्राकृतिक चयन, ऊर्जा प्रवाह, प्रकाश संश्लेषण, ऊर्जा संरक्षण। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? पारिस्थितिक तंत्र की कार्यशीलता निर्भर करती है किस पर करती है? जो कार्यशीलता किस पर निर्भर करेगी भाई? ऊर्जा के प्रवाह पर निर्भर करती है, है ना। पहले उत्पादक, फिर प्रथम उपभोक्ता, फिर द्वितीय उपभोक्ता, अपघटन फिर हो जाता है, फिर दोबारा ये खत्म हो जाते हैं, ऊर्जा मुक्त हो जाती है, पृथ्वी मिल जाती है, कुछ कुछ कहाँ वायुमंडल में चली जाती है, ठीक है, फिर दोबारा कहाँ जाती है? प्रथम उपभोक्ता के अनुसार। तो इस प्रकार से डिवाइड होती रहती है, चलती रहती है, ठीक है। तो कार्यशीलता निर्भर किस पे करेगी भाई? ऊर्जा प्रवाह पर निर्भर करती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय है। भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहां पर है? भोपाल में, देहरादून में, दिसंबर दिसपुर में या फिर नई दिल्ली में? तो भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहां पर है? देहरादून में है, जो यूके की क्या हो जाती है? राजधानी हो जाती है। तो right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहां दे रखा है मृदा, मृदा परिच्छेदिका का संस्तर किसमें कार्बनिक पदार्थ प्रचुर मात्रा में होते हैं? मृदा परिच्छेदिका का संस्तर जिसमें कार्बनिक पदार्थ प्रचुर मात्रा में होते हैं वह कौन सा हो जाएगा? ओ ए संस्तर, बी संस्तर, आर संस्तर या फिर ओ संस्तर, जहां पर कार्बनिक पदार्थ प्रचुर मात्रा में हो तो वो कौन सा संस्तर कहलाएगा? वो कहलाएगा अपना ओ संस्तर, ठीक है। इसे याद कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो कौन सा जाएगा? ओ संस्तर। आगे बढ़ते हैं, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का पिरामिड होता है। पारिस्थितिक तंत्र जो होता है ऊर्जा, उसमें ऊर्जा का जो पिरामिड होता है वो कैसा होता है? उल्टा होता है, सीधा होता है या फिर अनिश्चित होता है या फिर इनमें से कोई नहीं होता है। राइट आंसर हमारा कौन सा होगा? तो पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का जो पिरामिड होता है, पिरामिड होगा यहां पर, ठीक है, पिरामिड। पिरामिड कैसा होता है भाई? ये सीधा होता है, ठीक है। तो right answer option number B हो जाए, क्योंकि ऊर्जा की बात कर रहा है, ध्यान से देखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखा है प्राकृतिक पारितंत्र है। जो प्राकृतिक पारितंत्र है वो कौन सा है? गेहूं का खेत, आम का बाग, घास का मैदान या फिर एक्वेरियम। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? प्राकृतिक की बात कर रहा है, ध्यान से देखना। प्राकृतिक गेहूं का खेत कैसा होता है? कृत्रिम होता है, और आम का बाग भी कृत्रिम होता है, और एक्वेरियम भी कैसा होता है? कृत्रिम ही होता है। मगर घास का मैदान जो होता है वो कैसा होता है? प्राकृतिक होता है। Right answer option number C हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, शांत घाटी स्थित है। शांत घाटी कहां पर है ये आपको बताना है। उत्तर प्रदेश में, महाराष्ट्र में, बिहार में या फिर केरल में। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा?
तो शांत घाटी, शांत घाटी कहां पे, कहां पे होगी भाई? ये होगी अपने केरल में, ठीक है। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर डी रहने वाला है। याद कैसे करेंगे? शांत है ना, किसी को कर ले, ठीक है, तो इस प्रकार से याद रहेगा, शांत कर ले, है ना, तो शांत और केरल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है भारत किस खनिज का विश्व में सबसे अधिक उत्पादन करता है? जो भारत है वह किस खनिज का विश्व में सबसे अधिक उत्पादन करता है? तो आपको बताना है लोहा, एल्यूमिनियम, फिर देखा है अपना माइका या फिर मैग्नीज। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या होगा? फोर में बताना है ओनली जो दे रखे हैं यहां पर, ठीक है। तो खनिज का विश्व में सबसे अधिक उत्पादन किसका करता है? तो वो करता है अपना मैग्नीज का, ठीक है, किसका करता है भाई? मैग्नीज का करता है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन बायोडीजल पौधा है? तो बायोडीजल पौधा कौन सा है वो आपको चूज करना है। पहले रखा है तुम्हारा जावा घास, रतनजोत और गुगुल और रोसा घास। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या होगा? बायोडीजल पौधा कौन सा हो जाता है? तो वह आपको चूज करना है, तो वो अपना हो जाएगा रतन जोत। कैसे याद करेंगे? डीजल, डीजल से आप जोत भी जला सकते हो ना, जिसे कहते हैं जैसे लैंप, लैंप जलाते हैं ना, तो वही हो जाएगा जोत जलाना, मतलब जोत जलाना मतलब लैंप जलाना, डीजल जलता है ना, तो यहां पर जोत जल जाएगी उससे, तो इस प्रकार से याद हो जाएगा कि बायोडीजल पौधा कौन सा है, रतन जोत हो जाएगा। ट्रिक हमने देख ली, आराम से याद हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है जिस प्रक्रिया में पानी मृदा में बैठ जाता है उसे कहा जाता है। जिस प्रकार, जिस प्रक्रिया में पानी जो होता है मृदा में बैठ जाता है उसे क्या कहते हैं? संघनन, रुकावट, बाष्पीकरण या फिर छनाई। तो जिस प्रकार पानी मृदा में बैठ जाता है उसे क्या कहेंगे भाई? उसे छनाई कहेंगे। Right answer option number D होगा। बिल्कुल इजी था ये तो। आगे बढ़ते हैं, मृदा अपरदन का सबसे बड़ा कारक है। मृदा अपरदन सबसे बड़ा कारक कौन सा है वो आपको बताना है। पहले रखा है तुम्हारा वर्षा जल, सागरीय जल, नदियों का जल या अब मृदा जल। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या होगा? अगर यूपी की बात करते हैं, है ना, यूपी में सबसे ज्यादा अपरदन कहां होता है? इटावा में होता है। कहां पर होता है भाई? इटावा में होता है, क्योंकि मैं यूपी का रहने वाला हूं तो बता रहा हूं आपके लिए। तो यूपी में सबसे ज्यादा जो मृदा अपरदन होता है वो कहां होता है? इटावा में होता है। तो यहां रखा है तुम्हारा वर्षा जल, सागरीय जल, नदियों का जल या फिर अब मृदा जल। तो यहां पर बताना है मृदा अपरदन का सबसे बड़ा कारक कौन सा हो जाएगा? तो वो हो जाएगा वर्षा का जल, ठीक है। Right answer option number A हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है शैवाल घास किस पारितंत्र का प्रमुख अंग है? जो शैवाल घास हैं वह किस पारितंत्र का प्रमुख अंग हो जाते हैं आपको बताना है। सरोवर पारितंत्र, नदियां पारितंत्र, घास पारितंत्र या फिर मरुस्थलीय पारितंत्र। तो घास की बात कर रहा है, घास कहां पर होता है? शैवाल, सॉरी शैवाल की बात कर रहा है ना, तो शैवाल कहां मिलते हैं? सरोवर मतलब तालाबों में। तो राइट आंसर क्या होगा? सरोवर पारितंत्र हो जाएगा, शैवाल घास का पारितंत्र, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पादप शैवाल मिलता है। जो पादप शैवाल है वो कहां मिलता है? महासागरों में, मैदानों में, या फिर पहाड़ियों में, वनों में। तो यहां राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो पादप शैवाल की बात कर रहा है, कहां मिलेंगे भाई? महासागरों में। तो right answer option number A हो जाएगा। अगर सिर्फ शैवाल की बात करते हैं, शैवाल घास जो होती है वो कहां मिलेंगे? सरोवर में। अगर पादप शैवाल की बात करता है, क्योंकि पौधों की बात कर रहा है बड़े बड़े, तो ये कहां मिलेंगे? महासागरों में। Right answer option number A हो जाएगा। शैवाल भी महासागरों में मिलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अफ्रीका के घास क्षेत्र कहे जाते हैं। अफ्रीका के जो घास क्षेत्र हैं उन्हें क्या कहते हैं आपको बताना है। लेनोज, प्रेयरी, स्टेपीज या फिर सवाना। तो अफ्रीका के घास क्षेत्र को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं भाई सवाना। क्या कहते हैं भाई? शबाना, ठीक है। Right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सुएज नहर मिलाती है। सुएज नहर जो है वो किसे किसको मिलाती है आपको बताना है। सुएज नहर, सुएज नहर है कहां पर? तो मिस्र याद रखना है आपके लिए, ठीक है। सुएज नहर की लंबाई, सुएज नहर को, आ, सुएज नहर की स्थापना कब हुई थी, है ना, इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो वह हो जाती है अठारह सौ अट्ठावन में। कब? अठारह सौ अट्ठावन में सुएज नहर की शुरुआत हुई थी, ठीक है। वैसे तो बनी थी कुछ और भी है यहाँ पर, मगर अठारह सौ पिचासी ही आपको याद करना है, ठीक है। और बात करते हैं किसके द्वारा हुई थी, यह भी पूछ सकता है कि सुएज नहर की जो स्थापना है वो किसके द्वारा की गई थी, तो वह हो जाते हैं फर्डिनेंड डी लेसेप्स, ठीक है। तो फर्नी ने रुकिएगा, फर्डिनेंड, ठीक है, फर्डिनेंड डी लेसेप्स, ठीक है, लेसेप्स बिल्कुल याद रहेगा, फर्डिनेंड डी लेसेप्स, ठीक है। याद कैसे करें, यहां देखिएगा सुएज नहर, अब सुएज नहर है मतलब श्वेत है, है ना, श्वेत है, बिल्कुल दूधिया पानी, बिल्कुल तेजी से बह रहा है ना। तो यहां पर देखो फर्नीनेड, तो वो नहर, या सॉरी यहां पर याद नहीं कर पा रहे हैं, कोई बात नहीं, आप याद कर लीजिएगा, ठीक है, किसी भी प्रकार से। तो बात करते हैं सुएज नहर मिलती है, सुएज नहर जो है वो किसको किससे मिलाती है? भूमध्य सागर को कैस्पियन सागर से, लाल सागर को भूमध्य सागर से, और काला सागर को बाल्टिक सागर से, या फिर अरेबियन सागर को लाल सागर से। तो ये किससे किसको मिलाती है ये आपको यहां पर चूज करना है, ठीक है। तो ये मिलाती है लाल सागर और भूमध्य सागर को एक दूसरे से मिलाती है, ठीक है। तो यहां पर right answer option number B हो जाएगा, सुएज नहर, बिल्कुल याद हो जाएगा, ठीक है, याद हो गया ना, लाल सागर और भूमध्य सागर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सामान्यतः पहाड़ी मृदाएं होती हैं। सामान्यतः जो पहाड़ी मृदाएं होती हैं वो कैसी होती हैं? अम्लीय होती हैं, क्षारीय, लवणीय या फिर उदासीन। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? सामान्यतः पहाड़ी मृदाएं होती हैं। देखो पहाड़ी मृदाएं तो यहां तो ना तो अम्लीय होंगी, ना ही होंगी क्षारीय, और ना ही आपको लवणीय देखने को मिलेंगी। ये कैसी होती हैं? उदासीन होती हैं। कैसी मृदा होती हैं? ये उदासीन मृदाएं होती हैं। तो right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, खाद्य श्रृंखला के जैविक कारक हैं। खाद्य श्रृंखला के जैविक कारक कौन से हैं वह आपको बताना है। पहले रखा है उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक या फिर ये सभी। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा?
अरे भाई खाद्य श्रृंखला के जैविक कारक कौन है? उत्पादक भी है, उपभोक्ता भी है, अपघटक भी है, और ये सभी हो जाएंगे। तो right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट रखा है अपघटन करता है। अपघटन करता कौन है ये आपको बताना है। स्वपोषी, स्वपोषी कौन होते हैं? जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। मृतपोषी जो मृतों से बनाते हैं, है ना, अपघटन कर देते हैं, यही राइट होगा हमारा वैसे। और परपोषी क्या होते हैं? किसी जीव के अंदर रहकर अपना भोजन ग्रहण करते हैं तो उन्हें परपोषी कहते हैं। और स्वपरपोषी मतलब स्वपरपोषी, ये परपोषी हो गए, ठीक है, नहीं स्वपोषी हो गए, ये स्वपरपोषी कह रहा है किसी, हाँ ये हो गए। देखो परपोषी क्या हो गए? परपोषी उसे कहते हैं किसी जीव के अंदर रहकर उसके अनुसार जिसके अंदर रह रहे हैं उनसे पोषक तत्व लें, उन्हें क्या कहते हैं? परपोषी, ठीक है। और यहां पर हो रहा है स्वपरपोषी, ये भी जीव के अंदर रहते हैं मगर भोजन कैसे बनाते हैं? स्वयं बनाते हैं, किसी भी मनुष्य को नुकसानदायक नहीं होते हैं, ठीक है, ये किसी भी जीव को नुकसानदायक नहीं होते हैं और उसके अंदर रहकर अपना भोजन स्वयं बनाकर, ठीक है, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, उन्हें कहते हैं स्वपरपोषी। और परपोषी जीव के अंदर रहते हैं और जीव को नुकसान भी पहुंचाते हैं, ठीक है, और अपना भोजन ग्रहण करते हैं उस जीव से, तो उन्हें क्या कहते हैं? परपोषी कहते हैं। तो यहां देखा है अपघटन करता किसे कहते हैं? अपघटन करता हो जाते हैं मृतपोषी, ठीक है। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन यहां देखा है निम्नलिखित में से कौन सा जैविक संसाधन है? तो जैविक संसाधन कौन सा है ये आपको चूज करना है, हवा, जल, वन या फिर लोह अयस्क। राइट आंसर हमारा क्या होगा? जैविक दे रखा है, अजैविक नहीं बताना है, ठीक है। जैविक जिसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा हो, प्रोटीन उपलब्ध हो। तो बात करते हैं हवा में नहीं है, ना ही जल में है, ना ही लोहे में, किसमें हो जाएगा भाई? वन में हो जाएगी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा। तो जैविक संसाधन कौन सा हो जाएगा? वन। आगे बढ़ते हैं, रबड़ किस राज्य की प्रमुख फसल है? रबड़ जो है वो किस राज्य की प्रमुख फसल हो जाएगी? पैद रखा है तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र। तो यहां पर रबड़ किस राज्य की प्रमुख फसल है? आपने चूज कर लिया होगा अब तक, है ना। तो रबड़ किस राज्य की हो जाएगी? ये हो जाएगी अपने केरल की, ठीक है। आगे बढ़िएगा, सबसे अधिक ऑक्सीजन छोड़ते हैं, सबसे अधिक ऑक्सीजन कौन छोड़ते हैं? उष्ण वर्षा वाले वन, शीत वन या फिर सागरीय प्रकाश संश्लेषण, या दे रखा है तुम्हारा स्वच्छ जलीय पारिस्थितिक तंत्र। तो यहां पर कौन सा बिल्कुल राइट होगा? सबसे अधिक ऑक्सीजन छोड़ते हैं। अब जब सबसे अधिक ऑक्सीजन छोड़ने की बात हो रही है तो कौन छोड़ेंगे? जहां पर प्रकाश अधिक होगा, है ना, भाई दे रखा है जो कि पौधों के अनुसार हो, इतना भी अधिक ना हो जो कि पत्तियां मुरझा जाएं, मतलब पौधों के अनुसार होना चाहिए। तो यहां पर उष्ण वर्षा वाले वन जो होंगे वो सबसे ज्यादा ऑक्सीजन छोड़ेंगे। इसकी क्रिया देख लेते हैं, कौन सी निकलती है, कैसे, दिन के समय, प्रकाश के समय कौन सी होती है? Six C O two carbon dioxide लेते हैं, प्लस और क्या लेंगे, जल लेंगे, है ना, पृथ्वी से, उसी से तो ऑक्सीजन मुक्त होती है। तो बारह एच टू हो गया और प्लस प्रकाश हो गया, प्लस क्लोरोफिल हो गए, है ना, पर्णहरिम वगैरह। उसके बाद यहां पर प्रकाश लिख देते हैं, प्रकाश की उपस्थिति में और पर्णहरिम की उपस्थिति में, ठीक है। क्या बनाएंगे? ये बनाएंगे सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, मतलब ग्लूकोज बन गया, और प्लस सिक्स ओ टू मतलब ऑक्सीजन हो गई रिलीज, ठीक है।
और क्या होगा, देखो यहाँ पर ग्लूकोज बन गया, भोजन बन गया उनका, और ऑक्सीजन मुक्त हो गई, और क्या बनाएगा, तो जल बाष्प के रूप में कुछ उड़ जाती है, वह बनेगी, है ना, सिक्स एच टू ओ। तो इस प्रकार से हमारा कुछ ग्रोथ में काम आ पाएगी, है ना, तो कुछ ऊपर उड़ जाती है ना बाष्प के अनुसार, और कुछ ग्रोथ में काम आती है, तो ये बन जाता है इस प्रकार से, ठीक है। कार्बन यहाँ पर बन गया ग्लूकोज, O2 मुक्त हो गई और हमारा जल भी रिलीज हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हमारी क्या हो जाती है, क्रिया हो जाती है प्रकाश संश्लेषण की, ठीक है। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा, उष्ण वर्षा वाले वन हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहां देखा है भारत में सोना सर्वाधिक पाया जाता है। सोना कहां पाया जाता है ये आपको बताना है, कर्नाटक में, आंध्र प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में। तो सोना कहां पाया जाएगा, याद कैसे करेंगे, सोना, सोना पहन के लोग क्या करते हैं, नकली पहनकर नाटक करते हैं ना, क्या करते हैं भाई, नाटक। तो यहां पर आपको कर्नाटक देखने को मिलेगा, तो right answer option number A हो जाएगा और आपको याद भी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, हरे वृक्षों को पारिस्थितिक तंत्र में कहा जाता है। जो हरे वृक्ष हैं उन्हें पारिस्थितिक तंत्र में क्या कहा जाता है, पेट्रोलियम, बायोमास, सौर ऊर्जा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हरे वृक्षों को पारिस्थितिक तंत्र में कहा जाता है, क्या कहा जाता है, उन्हें बायोमास कहा जाता है। अब बायोमास है क्या, बायोमास है खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल के भार का पिरामिड, ठीक है, इसे बायोमास कहते हैं। मतलब यहां पर बेटिंग होता है। तो यहां पर देखा है हरे वृक्षों को पारिस्थितिक तंत्र में कहा जाता है क्या, बायोमास कहा जाता है। तो right answer option number B रहने वाला है यहां पर, ठीक है। आगे देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, शुद्ध जल का। तो यहां पर फिफ्टी क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गए हमारे, ठीक है। तो हमारा पार्ट नंबर जो हो जाता है, हो जाता है, ठीक है, पार्ट नंबर कौन सा था, फोर, जिसमें हमने पचास क्वेश्चन देखे, बहुत ही अच्छी प्रकार से देखे, एक्सप्लेन किया और आपको याद भी हमने करवाया, यानी कि पूरी की पूरी कोशिश किया जो कि आपको सारे के सारे क्वेश्चन याद हो जाएं। अगर आप वीडियो को सिर्फ देखते ही हैं तो आपको फोर्टी परसेंट, तो मैं खुद कह रहा हूं कि फोर्टी परसेंट आपको सिर्फ देखने देखने से याद हो जाएंगे। एक दो क्वेश्चन जो बच जाते हैं ना, एक दो क्वेश्चन जो बच जाते हैं वही आपको सिर्फ याद करना है, ठीक है। तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, और जिस किसी को इंग्लिश हिंदी दोनों में पीडीएफ चाहिए, इंग्लिश वालों को इंग्लिश में मिल जाएगी, हिंदी वालों को हिंदी में नोट्स मिल जाएगा, ठीक है। कहां जाके डाउनलोड करना है, W W W paper hacker dot in पर आपको पीडीएफ नोट्स मिल जाएगा, तो वहां से आपको आप लोग सभी लोग डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस कर देना जो कि नोटिफिकेशन आपके घर पहुंचे। तो फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत।